Hi welcome to Code Friend you welcome to this video in the React interview question series. यहाँ पर हम कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। React के बहुत इंपॉर्टेंट कुछ interview questions हैं जो कि मुझसे ही पूछे गए थे। अब तक जितने भी क्वेश्चंस हैं, जैसे ये थर्ड वीडियो है सीरीज की, तो ये दोनों क्वेश्चंस भी मुझसे पूछे गए थे और ये जो थर्ड क्वेश्चन है ये भी मुझसे ही पूछा गया था। तो ये क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है। इस क्वेश्चन में आपको एक custom hook बनाना है। custom hook बहुत इंपॉर्टेंट एक React का interview question है और अगर आप React का interview दे रहे हो तो custom hook बहुत एक हाई प्रोबेबिलिटी है कि custom हुक्स आपसे पूछा जाएगा कि आप custom hook कैसे बना सकते हो। और ऐसा भी हो सकता है कि आपसे custom hook इंप्लीमेंट कराया जाए, जैसे मेरे को बोला था। तो मेरे को यहाँ पे क्या बोला था, उन्होंने मेरे को बोला था इसकी कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट नहीं है, उन्होंने मेरे को कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट नहीं दी थी। उन्होंने मेरे को बस इतना बोला था कि आपको एक custom hook बनाना है। सपोज अगर यूजर यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कर रहा है कि यहाँ पे डाउन उसको दिखना चाहिए, ठीक है, अगर स्क्रॉल डाउन हो रहा है तो यहाँ पे डाउन आना चाहिए स्क्रीन पे, अगर स्क्रॉल अप हो रहा है तो यहाँ पे स्क्रॉल अप आना चाहिए। ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है स्क्रॉल अप, बस इतना काम करना है, ठीक है। इसके लिए custom hook बनाना है। स्क्रॉल डाउन अगर जा रहा है तो डाउन होना चाहिए, अप अगर जा रहा है तो अप होना चाहिए। ये क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको पता चलेगा कि यहाँ पे ना एक बहुत एक इंटरेस्टिंग पार्ट है, जैसे यहाँ पे ये जो दो क्वेश्चंस थे इनमें भी कुछ चीज़ें बहुत इंटरेस्टिंग थी। अगर आपने ये दोनों वीडियोस देखी हैं तो इसमें मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आपको सेट टाइम आउट को यूज़ करना है, लेकिन सेट टाइम आउट को आपको यूज़ करना है विद अ कंडीशन। यहाँ पे इस वीडियो में ये कैच था, इस वीडियो में जो कैच था वो रिकर्जन था कि आपको यहाँ पे ये यहाँ पे जो क्वेश्चन था वो ट्री डेटा स्ट्रक्चर पर बेस्ड था और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आपको रिकर्जन यूज़ करना है इस वाले क्वेश्चन में। इस वाले क्वेश्चन में भी एक कैच है, यहाँ पर आपको पता चलेगा कि हम कब स्टेट का यूज़ नहीं करते। React में आपने देखा होगा कुछ भी आपको रिक्वायरमेंट होती है, चलो उठा के सीधा स्टेट बना दो। यहाँ पर आपको पता चलेगा कि कब हम स्टेट का यूज़ नहीं करते। तो बहुत एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और आई होप क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। आपको यहाँ पे जो स्क्रॉल बार है इस पर आपको एक इवेंट लगाना है, जब ये डाउन जाएगा तो यहाँ पे यूजर को डाउन शो होना चाहिए, अगर ये ऊपर जाएगा तो यूजर को यहाँ पे अप शो होना चाहिए। बस इतना सा काम करना है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने React का एक सैंडबॉक्स बना लिया with the name detect scroll. आपको ये जो लिंक है सॉल्यूशन का लिंक, ये आपको मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे जाके भी इसको चेकआउट कर सकते हो। ये यहाँ पे इंडेक्स डॉट जे एस फाइल है जो कि यहाँ पे मेन फाइल होती है और ये यहाँ पर आपकी ऐप डॉट जे एस फाइल है। मेरे को यहाँ पे custom hook बनाना है, तो मैंने सपोज यहाँ पे एक फोल्डर बनाया, ठीक है, फोल्डर बना रहा हूँ सपोज मैं यहाँ पे हुक्स के नाम से, और इसके अंदर अब मेरे को यहाँ पे एक फाइल बनानी है। custom hook आपका जब भी बनेगा तो आपको यहाँ पे यूज का यूज, यूज करना है। नाम हमेशा यूज से स्टार्ट होगा विद स्मॉल यू और फिर उसके बाद कुछ भी नाम हो सकता है। सपोज मैंने यहाँ पे यूज स्क्रॉल डिटेक्शन मैंने यहाँ पे सपोज नाम लिया और डॉट जे एस एक्स, ठीक है, ये मैंने यहाँ पर ये बना लिया। अब यहाँ पर एक ये बना देते हैं यूज स्क्रॉल डिटेक्शन, एक कंपोनेंट में यहाँ पे इसको बना रहा हूँ, ठीक है, रिटर्न कर देते हैं। रिटर्न में सपोज अभी के लिए मैं डिव डाल रहा हूँ, बाद में मेरे को डिव हटाना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने यहाँ पर एक डिव डाला ताकि ये मेरे को एक्स, एरर ना दे, क्योंकि रिटर्न स्टेटमेंट में से आपको कुछ ना कुछ रिटर्न कराना ज़रूरी होता है। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको यहाँ पे क्लियर दिखे, थोड़ा छोटा कर लेते हैं, नाइस। तो यहाँ पर मेरे को यहाँ पे ये वाला custom hook बनाना है, मेरे को इसको यूज़ करना है। ऐप डॉट जे एस में मैं डायरेक्टली इसको यूज़ नहीं करना चाहता, तो मैं यहाँ पर एक कंपोनेंट बना रहा हूँ। उस कंपोनेंट को मैं ऐप डॉट जे एस के अंदर डायरेक्टली रेंडर कर दूंगा। तो मैंने यहाँ पे कंपोनेंट्स के नाम से सपोज एक मैंने यहाँ पर ये बनाया, क्या कहते हैं इसको, <laughs> फोल्डर बनाया। उसके अंदर आपको यहाँ पे एक फाइल बनानी है जो कि है डिटेक्ट स्क्रॉल, ठीक है, डॉट जे एस एक्स करके मैंने यहाँ पर ये बनाया और कॉन्स्ट और डिटेक्ट स्क्रॉल और नाइस ने खुद ही स्निपेट दे, दे दी मेरे को, बढ़िया, एंड डिटेक्ट स्क्रॉल, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक कंपोनेंट बना लिया, इस कंपोनेंट के अंदर मेरे को इसको यूज़ करना है, ठीक है। तो यूज़ स्क्रॉल डिटेक्शन, ठीक है, इसको मैंने यहाँ से सपोज इंपोर्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसके अंदर यहाँ पे मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो डिटेक्ट स्क्रॉल को मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया, इसको यहाँ से हटाते हैं और यहाँ पर सिंपल मैं डाल रहा हूँ detect scroll as a self closing tag. जो मेरे पास वहाँ यहाँ पे हेलो लिखा हुआ था वो यहाँ पर आ चुका। इस हेलो को हटाकर यहाँ पे लिखते हैं कोड फॉर interview, थोड़ी मार्केटिंग कर लेते हैं और यहाँ पर चलते हैं यूज स्क्रॉल स्क्रॉल डायरेक्शन में। यहाँ पर अब मेरे को काम करना है। सबसे पहले तो अगर आप यहाँ पे एक चीज़ देखो, ठीक है, सबसे पहले तो इसको यहाँ पे एच वन के अंदर डाल देता हूँ मैं, ताकि थोड़ा सा बड़ा हो जाए, वरना मेरे को यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज और वो सब यूज़, यूज़ करना पड़ेगा। इस प्रॉब्लम को अप्रोच कैसे करना है, आपको scrollbar पे इवेंट चाहिए, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक scrollbar चाहिए होगा। scrollbar पे इवेंट तभी आएगा जब यहाँ पे scrollbar होगा, ठीक है। तो scrollbar तब आएगा जब यहाँ पे कंटेंट ज़्यादा होगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे एक scrollbar ला, लाना होगा। अब आप यहाँ पे देखो मेरे पास यहाँ पे scrollbar आ चुका है। इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है, scrollbar का क्वेश्चन है तो आपको यहाँ पे एक scrollbar चाहिए होगा, ठीक है। इसी वजह से मैंने यहाँ पर इसको एक अलग कंपोनेंट बनाया था ताकि मैं इसको यहाँ पर यूज़ कर सकूँ। अब मेरे पास यहाँ पे scrollbar आ चुका है। अब इस scrollbar के ऊपर मेरे को इवेंट चाहिए, ये जो यहाँ पे scrollbar है इसके ऊपर अब मेरे को यहाँ पे इवेंट चाहिए। अब यहाँ पर क्या होगा कि अगर सपोज ये यहाँ पे स्क्रॉल हो रहा है तो ये बार बार यहाँ पे कॉल होगा। वैसे तो मेरे को अगर आप क्या करते हो JavaScript पे, अगर आपने बटन पे एक बार क्लिक लगा दिया, क्लिक इवेंट अगर आपने बटन पे एक बार डाल दिया तो वो क्लिक इवेंट बटन पे हमेशा रहता है। इसी तरह अगर आप एक बार स्क्रॉल पे इवेंट डाल दोगे तो वो scrollbar पे जो इवेंट है वो हमेशा रहेगा। तो यहाँ पर मेरे को जैसे ही आपका कंपोनेंट माउंट होता है वैसे ही मेरे को यहाँ पे scrollbar पे एक इवेंट डालना है। इवेंट आप कैसे डाल सकते हो, माउंट पे मेरे को इवेंट डालना है तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा यूज़ इफेक्ट। एक बारी में काम हो जाएगा तो यहाँ पर मैं एम्प्टी एरे डिपेंडेंसी का यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा। अब मेरे को इस पे एक इवेंट लगाना है। इवेंट लगाने के लिए हम बहुत एक फेमस फंक्शन है, अगर आपने JavaScript में काम किया है तो ऐड इवेंट लिसनर का मेरे को यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। और इसके अंदर अगर क्लिक इवेंट होता तो यहाँ पे क्लिक आता, अगर टच इवेंट होता तो यहाँ पे टच आता, अगर माउस इवेंट्स होते तो mouse over, mouse out, mouse in, ये सब यहाँ पर आता। लेकिन स्क्रॉल इवेंट है तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल डालना पड़ेगा। और ये यहाँ पे इसका इसका एक कॉल बैक फंक्शन है, इसमें डाल देते हैं सपोज यहाँ पे हैंडल स्क्रॉल, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक फंक्शन डाल, डाल दिया, इसको मेरे को अब अभी इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। अगर आप कोई भी एक इवेंट लगाते हो तो आपको इवेंट हटाना भी पड़ता है, ठीक है, क्योंकि आप डायरेक्टली यहाँ पे इस पे इवेंट लगा लगा रहे हो। तो कंपोनेंट अनमाउंट पे मैं यहाँ पे क्या क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैंने किया था add action add event listener, यहाँ पे मैं कर रहा हूँ रिमूव इवेंट लिसनर। कौन से इवेंट को मेरे को रिमूव करना है, स्क्रॉल इवेंट को रिमूव करना है जो ये काम कर रहा है। अब ये वाला फंक्शन बना लेते हैं, तो यहाँ पे सपोज कॉन्स्ट हैंडल स्क्रॉल, ये ये फंक्शन बनाया सपोज मैंने यहाँ पर, नाइस। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे, एक चीज़ आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, सपोज मैं यहाँ पे हेलो लिखता हूँ, हेलो लिख के मैंने यहाँ पे इसको सेव किया और इसको मेरे को यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा पहले, उसके बाद ये आएगा। तो यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर आ, मैं इसको यहाँ पे वो कर रहा हूँ, एक एक मिनट और चाहिए मेरे को। यहाँ पे मैंने इसको एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट किया हुआ है, नाइस। और यहाँ पे सपोज स्क्रॉल और detection is equals to use scroll detection. अब अगर आपको मैं यहाँ पे इसको चला के दिखाऊँ, इसको मैंने यहाँ पे क्या क्या किया हुआ है, आ, ये जो यहाँ पे फाइल है स्क्रॉल पे एक फंक्शन को कॉल किया, ये यहाँ पे स्क्रॉल पे एक फंक्शन को मैंने यहाँ पे कॉल किया और उस फंक्शन के अंदर मैंने यहाँ पे हेलो को प्रिंट किया। अब आप देखोगे जैसे ही मैं यहाँ पे स्क्रॉल करूँगा तो आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपका जो हेलो है वो प्रिंट होना यहाँ पे स्टार्ट हो गया। मैं फिर से यहाँ पे स्क्रॉल करूँगा तो ये वाला जो फंक्शन है वो बार बार यहाँ पे कॉल होगा और यहाँ पर आपका आपका कंसोल है वो यहाँ पे लगातार प्रिंट कर रहा है, ठीक है। यहाँ तक तो बिल्कुल मस्त चल रहा है। अब मेरे को यहाँ पे ये दिखाना है कि अगर scrollbar नीचे गया है तो मेरे को यहाँ पे डाउन शो करना है, अगर scrollbar ऊपर गया है तो मेरे को अप शो करना है, मतलब मेरे को यहाँ पे डायरेक्शन शो करनी है। तो उसके लिए, उसको स्टोर करने के लिए मेरे को यहाँ पे एक स्टेट बनानी पड़ेगी, ठीक है। और यहाँ पर सपोज कॉन्स्ट लिया मैंने और स्क्रॉल डायरेक्शन के नाम से सपोज, ठीक है, और सेट स्क्रॉल डायरेक्शन, और इनिशियली यहाँ पे मैं अप या डाउन जो भी होगा वो वो मैं यहाँ पे स्टोर कराऊंगा। तो इनिशियली मैं यहाँ पे इसको ले ले रहा हूँ एक एम्प्टी स्ट्रिंग। उसके बाद अब इस क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना है, मतलब मेरे को कैसे पता चलेगा कि ये यहाँ पे scrollbar नीचे जा रहा है या फिर ये यहाँ पे scrollbar ऊपर जा जा रहा है, ये मेरे को कैसे पता लगेगा। तो यहाँ पर है ना, यहाँ पर एक, एक हमारे पास वैल्यू होती है। देखो मैं बताता हूँ ये कैसे अप्रोच करना है इस क्वेश्चन को। मेरे पास सपोज यहाँ पे scrollbar है और scrollbar यहाँ पे पूरा टॉप पर है ऊपर, तो यहाँ पर है ना वैल्यूज होती हैं। सपोज ये वैल्यू यहाँ पे जीरो है तो नीचे जो वैल्यू होगी वो यहाँ पे हंड्रेड होगी। एज्यूम कर रहा हूँ मैं हंड्रेड से वैल्यू वैसे ज़्यादा हो, हो सकती है, थाउजेंड भी पार जाएगी वैल्यू।
लेकिन अगर यहाँ पे ऊपर ज़ीरो है तो नीचे यहाँ पे हंड्रेड है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, जब जब हम यहाँ पे इसको नीचे लेके जाएंगे ना तो वो वो जो वैल्यू है ज़ीरो से वो यहाँ पे इंक्रीज होती जाती है। और अगर ये जो वैल्यू है, अगर करंट वैल्यू और प्रीवियस वैल्यू, ठीक है, अगर सपोज यहाँ पे ये इस टाइम मैंने यहाँ पे scrollbar इसको रोका हुआ है, जैसे ही मैं इसको यहाँ पे नीचे लेके गया तो वैल्यू अपडेट होएगी। तो अगर जो आपकी अपडेटेड वैल्यू है वो प्रीवियस वैल्यू से ज़्यादा है, क्योंकि वो ऊपर ज़ीरो है नीचे हंड्रेड है, और अगर आपकी करंट वैल्यू प्रीवियस वैल्यू से ज़्यादा है मतलब आपका scrollbar नीचे गया है। इसको अगर मैं यहाँ पे ऊपर लेके जाता हूँ तो आपकी वैल्यू कम होएगी ऊपर जाते हुए, तो मतलब जो प्रीवियस वैल्यू है वो ज़्यादा होगी, करंट वैल्यू यहाँ पे कम होगी। और अगर ऐसी सिचुएशन है तो आपका scrollbar ऊपर गया है। तो यहाँ पे ये अप्रोच है इस क्वेश्चन की। इसको हैंडल कैसे करना है, जैसे मेरे को ये वैल्यू कहाँ से पता लगेगी कि ये यहाँ पे नीचे गया है या फिर ये यहाँ पे ऊपर गया है, तो इसकी वैल्यू कहाँ से आएगी ज़ीरो से हंड्रेड तक। तो उसके लिए अपने पास एक इवेंट होता है जो कि होता है विंडो के अंदर वो इवेंट होता है, और यहाँ पे होता है स्क्रॉल वाई। हॉरिजॉन्टल स्क्रॉलिंग के लिए होता है एक्स, वर्टिकल के लिए होता है वाई। तो अगर यहाँ पे मैं आपको इसको प्रिंट करके दिखाऊँ और इसको सपोज मैं आपको यहाँ पे चला के दिखाऊँ, आप खुद देखोगे ये चीज़। तो अगर सपोज मैं यहाँ पे इसको नीचे लेके जाता हूँ ना, तो आप यहाँ पे देखोगे कि ये जो वैल्यू है ये यहाँ पे इंक्रीज होती जाएगी। आप यहाँ पे देखो ये थोड़ा सा यहाँ पे स्लो चल रहा है, इस, इसी वजह से मैं बोल रहा था कि यहाँ पे कब आपको स्टेट यूज़ नहीं करनी, आप यहाँ पे अब सीखोगे। आ, मैंने आपको क्या बोला था, ऊपर यहाँ पे वैल्यू ज़ीरो होगी, तो ये यहाँ पे एट से स्टार्ट हुआ और आप यहाँ पे देखो वैल्यू यहाँ पे बढ़ती ही चली गई, वैल्यू यहाँ पे बढ़ती चली गई। जब मैं यहाँ पे नीचे आ रहा हूँ, अब मैं यहाँ पे सपोज नीचे आता हूँ तो आप यहाँ पे देखो ये जो वैल्यू है आपकी बढ़ती जा रही है, ठीक है, वैल्यू यहाँ पे 168 तक पहुँच चुकी है। लेकिन अगर मैं इसको ऊपर लेके जाता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे वैल्यू वापस से यहाँ पे कम होनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो हम इससे इसको ट्रैक कर सकते हैं। मेरे को करंट वैल्यू चाहिए, करंट वैल्यू कैसे आएगी, करंट वैल्यू आएगी आएगी आपकी विंडो डॉट स्क्रॉल वाई से, ये आपको करंट वैल्यू देगा जहाँ पर इस टाइम आपका scrollbar है। प्रीवियस वैल्यू कहाँ कै, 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 कैसे आएगी, प्रीवियस वैल्यू के लिए मेरे को जो इसकी वैल्यू है उसको कहीं पे स्टोर कराना पड़ेगा। जैसे एक वेरिएबल के अंदर मैंने यहाँ पे इसको स्टोर कराया और फिर करंट वैल्यू से मेरे को उसको मैच करना पड़ेगा, मतलब वो वैल्यू आपकी लेस देन है या फिर वो वैल्यू आपकी ग्रेटर देन है। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन का सबसे ट्रिकी पार्ट आता है, अगर आप इस विंडो डॉट स्क्रॉल वाई को एक स्टेट के अंदर स्टोर कराओगे, ठीक है, क्योंकि स्टेट अपडेट क्या करता है, स्टेट अपडेट आपका जो यूआई है उसको री-रेंडर करेगा और यहाँ पर आपका इतना फ्रीक्वेंट स्टेट अपडेट होगी कि वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे एक स्टेट के अंदर इसको स्टोर नहीं कराना, ये इस, इस क्वेश्चन का सबसे ट्रिकी पॉइंट है।
विंडो डॉट स्क्रॉल वाई अगर आपको पता है तो आप यहाँ तक तो पहुँच जाओगे, लेकिन अब इस वैल्यू को स्टोर कहाँ पे कराना है, दिमाग में सबसे पहली चीज़ यही आएगी कि इसको एक स्टेट के अंदर डाल देते हैं। लेकिन अगर आपकी स्टेट बहुत फ्रिक्वेंटली अपडेट हो, हो, हो रही है, जैसे अगर सपोज ये वैल्यूज़ मैं स्टेट के अंदर डालता हूँ तो आपकी जो स्टेट है वो बहुत फ्रिक्वेंटली अपडेट होगी, ये स्टेट के अंदर चल नहीं पाएगा। आपको यहाँ पे एक रेफ बनाना पड़ेगा। जब भी कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो हम हमेशा रेफ बनाते हैं, तो आपको जो वैल्यू है उसको एक रेफ के अंदर स्टोर कराना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, प्रीवियस स्क्रॉल वाई की जो वैल्यू है उसको मैं यहाँ पे रेफ के अंदर स्टोर कराऊंगा। अब मेरे को इसमें वैल्यू को इंसर्ट कराना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर क्या काम कर सकता हूँ सर, मैं यहाँ पर इसके प्रीवियस स्क्रॉल वाई के, जो यहाँ पे आपका प्रीवियस स्क्रॉल वाई है, इसके करंट में मैं यहाँ पे सीधा विंडो डॉट स्क्रॉल वाई की वैल्यू डाल डाल सकता हूँ। इससे ऊपर वैल्यू को अपडेट कराने से पहले मेरे को यहाँ पे चेक लगाना पड़ेगा कि अगर आपकी जो वैल्यू है, सपोज आपकी जो प्रीवियस स्क्रॉल वाई की जो वैल्यू है previous scroll Y dot current, अगर ये वैल्यू आपकी ग्रेटर है, ठीक है, विंडो डॉट स्क्रॉल वाई से, तो उस केस में इसका मतलब क्या है कि आपका स्क्रॉल बार अप गया है। अगर आपकी प्रीवियस वैल्यू 65 है और आपकी करंट वैल्यू 50 है, मतलब आपका स्क्रॉल बार पहले यहाँ पे था 65 पे, अब वो ऊपर जा चुका है 50 पे, तो मतलब आपका स्क्रॉल बार ऊपर गया है। तो उस केस में मेरे को यहाँ पे स्टेट को अपडेट कराना पड़ेगा। स्टेट का नाम क्या था, सेट स्क्रॉल डायरेक्शन था। सेट स्क्रॉल डायरेक्शन मैंने यहाँ पर लिखा और यहाँ पर मेरे को डाल देना है अप। लेकिन अगर आपकी जो वैल्यू है अगर वो यहाँ पे कम है तो उस केस में मेरे को यहाँ पे डाल देना है डाउन, ठीक है। बस इतना सा काम करना है इसमें। क्वेश्चन बहुत सिंपल था, कुछ भी नहीं था, ठीक है। सबसे ट्रिकी पार्ट इसका ये वाला था कि आपको जो वैल्यू है वो रेफ के अंदर स्टोर करानी है, क्योंकि ये जो यहाँ पर विंडो डॉट स्क्रॉल वाई है इसकी वैल्यूज बहुत फ्रिक्वेंटली अपडेट होंगी, आप इसको स्टेट के अंदर स्टोर नहीं करा, करा सकते। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको एक एच टी एम एल एलिमेंट को रिटर्न नहीं करना, हम यहाँ से रिटर्न करेंगे स्क्रॉल डायरेक्शन, ठीक है, कि वैल्यू अप है या फिर वैल्यू आपकी डाउन है, ठीक है। इसको कर लेते हैं सेव एंड इसको थोड़ा सा इधर ले आते हैं, नाइस। यहाँ पर चलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या किया था, इसमें सबसे सबसे पहले तो एक ये लगाते हैं और फिर मेरे को यहाँ पे फ्रेगमेंट चाहिए होगा और यहाँ पे मेरे को वैल्यू डाल देनी है स्क्रॉल डायरेक्शन की, जो वैल्यू वहाँ से आएगी। एंड उसके बाद यहाँ पे ये डालना पड़ेगा एंड यहाँ पे ये डालना पड़ेगा। इसको कराते हैं सेव, नाइस। तो आप अगर यहाँ पे देखो तो स्क्रॉल डायरेक्शन यहाँ पे एक ये ले लेते हैं, स्क्रॉल डायरेक्शन कॉलन। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, ठीक है, काफ़ी बड़ा दिख रहा है, वो दोनों ही सेम साइज़ के दिख रहे हैं, नाइस। तो आप अगर यहाँ पे देखो तो जैसे ही मैं यहाँ पे इसको ऊपर लेके जाऊंगा तो आप यहाँ पे देखो ये इसने मेरे को अप दिखाना स्टार्ट कर दिया, ये सेमी कॉलन हटाते हैं, ये क्यों लग गया। और जैसे ही मैं यहाँ पे इसको नीचे लेके जाऊंगा तो आप यहाँ पे देखो स्क्रॉल स्क्रॉल डायरेक्शन डाउन आया, ठीक है, scroll direction up, scroll direction down. तो ये क्वेश्चन था जो मुझसे पूछा गया था एंड यहाँ पे सबसे ट्रिकी पार्ट इसका यही था कि आपको यहाँ पे जो वैल्यू है, जो फ्रिक्वेंटली अपडेटेड वैल्यू है, उसको आपको रेफ के अंदर स्टोर कराना हो, होता है। तो आई होप क्लियर हुआ होगा। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई हो यार लाइक करना, अगर आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, बाकी वीडियोस आप चेकआउट कर सकते हो, बहुत कुछ है। अगर आप इंटरव्यू प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये नोड जे सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देखना ज़रूरी और एडवांस ये जावास्क्रिप्ट सीरीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये तो है ही इंपॉर्टेंट। तो अगर आप फ्रंट एंड की तैयारी कर रहे हो, MERN स्टैक की तैयारी कर रहे हो, ये कुछ सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। और बाकी ए डब्ल्यू एस के प्रोजेक्ट्स हैं, ये आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो इनको। Next J S projects हैं और MERN स्टैक प्रोजेक्ट्स हैं, JavaScript projects हैं, Java Projects हैं, तो ये सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आई हो लाइक करना, चैनल पर अगर आप नए हो सब्सक्राइब करना, and see you in the next video. Bye.